असलाम लेकूम नाजरीन आप देख रहे हैं पाक टीवी आज आब लोग के साथ मैं चांद बातें शेयर करना चाहता हूँ एक तो मैकरोन को तोहीने रिसालत महेंगा पड़ गया दूसरा है कि एक बार फिर मूदी और इमरान खान आमने सामने हैं यह बहुत इंपोर्टन खबरा हैं पहले तो मैं आब लोग को बहुत यहाएं बात बताना चाहता हूँ काल तकरीबन काल राज को यह मर्यम नवाज और असकरी कयादत से मुलकात हुई मर्यम नवाज की इस से मर्यम नवाज ने अपना मुदा रखा कि आप ने क्यूं सियस्ट में आने की कोशिश की हमें क्यूं हरवाया गया तो जो असकरी का एलद ने कहा कि हमें बिलकोल भी इस सियस्ट में आने का शुक नहीं है आप हमें किस तरह कह सकते हैं, आपके पास क्या सबूत है कि हम सियासत में हैं, हमारा सियासत ने कोई किरदार है तो मर्याम नवास ने कहा कि जब हम सैनिट का अदम इतमाद तहरीक ले आए तो उस वक्त हमारे सब जो के अपोजीशन के वाउट थे, वो पूरे थे तो फिर हमारा ये कैसे हो गया सब के सब हमहार कैसे गये, हमारे एतम इतमाद तहरीक चून नहीं कामयाब होई तो इस पर पाक फॉज ने जवाब दिया, वो सहम शक्सियत ने जवाब दिया, कि आप को किस बन्याद पर ये आप कह सकते हैं तो मरिया नवाज ने कहा कि हमारे पास जब ये एफोट पूरे थे तो हम कैसे आ सकते हैं तो इस पर आई एस आई का कोई किरदार है, कि वो उन्होंने जो के हमारे सैनिट के जो भी मिमरान थे तो उनको कहा गया कि आप वोट पर जाया कर दे या कोई और काम करें या आई ना इस वज़े से हम हार गए, मैं और मेरे बाबा जो के हमारे दूसरे लीडर है वो ये ही समझते हैं तो फिर उनका यही जवब है हम इससे कोई किरदारह नहीं कर सकते हैं, कि नहीं कहा क्या हुआ हैं कि हम Рच क् maken नहीं करेंगे तो उन्होंने कहा कि अगर आपके पूरे मिम्रान है तो आप बेशक आदम इत्मात तरीक ला सकते हैं तो उन्होंने साफ लफजों में नहीं कहा कि आप हमारा साथ दें पहले तो यही कहा दूसरे लफजों में यही कह रहे हैं कि हमें दूसरे लफजों में यह दूसरे तरफ मदद मांगते हैं ये कैसे लोग हैं तो फिर पाक फोज ने जो भी आसकरी कायादत थी तो उन्होंने यही जवाब दिया कि अगर आप को दूसरा तरीका है तो आप बनाए हम इसमें आप उनकी कोई मदद नहीं कर सकते हैं ना हम ऐसे चाहते हैं जो भी इलक्टर्ड हकूमात हैं हम उनके साथ खड़े हैं हमारा कोई ऐसा तालुक नहीं है अगर आप अदालते मुझूद हैं आप दूसरा काम करें आपके पास सबूत हैं आप अदालते में जाएं बॉंट लड़ें आप अब हमें क्यों गसीट रहें तो दोस्तों आप इस बात को आने वाले दिनों में नवाज शरीफ की जो भी तक्रीर होगी और वो जब भी दूसरा जल्सा ये कहे रहा हैं लावर में हम करने जा रहा हैं मिनारे पागे साम में तो ये फुल पाक फोज को अपने रिडार पर रखेंगे फुल निशाने पर आप देख सकते हैं क्योंकि प फिर बगवाद पर उतराएंगे तो रही बात दोस्तों आपको इंपोर्टन और बात बता दो कि अभी शिंगाईतावन थंजीम का जो कि इजलास होने जा रहा है अभी मूदी और इमरान खान की तक्रीर करने हैं वो भी आनलाइन होगी आनलाइन उस पर यानी शिंगाईता रूस उसकी कयादत करेगा उस पर रूस की कयादत में यह सब होगा तो इस पर इमरान खान ने अपनी तक्रीर लिखनी शुरू कर दी हैं देखते हैं कि क्या होता है मूदी उसका क्या जवाब देता है तो फिर अब इस बात को समझें कि एक बार फिर इमरान खान और मूदी हमने सामने आने वाले हैं अभी रूस का एक फौजी दस्ता हमारे पाक फौज से फौजी मेश्किन करने आ गया है अभी वो काली उनका जाल उत्राए हमारे हाँ तो ऐसे भारत के पसीने चूटे हुए है और वो चाते हैं के ऐसा ना हो पाकिस्तान और रूस के तो तालुकात खतम हो गए थे ये किस तरह बहाल हो गए तो हमारी जो भी पहले की काईदत थी वो बहुत बुरे लोग थे वो कभी भी रूस से तालुकात अच्छे ने रपने चाएं अभी हमारी फोजी और असक्री कायदत बहुत अच्छी होई हुई है और इमरान खान की कायदत में यह सब हमारे साथ हमारी लीडर्शिप और फोजी असक्रीयत से हमारे यह तालुकाद बहुत हो गए दुबारा तो आप इस बात को समझें कि अभी इन्शालला हमारे उसके साथ बहुत अच्छी तालुकाद रहेंगे इसे हमारा जो भी इमरान खान यानि मुदा है उसका वो कश्मीर का आगे भी उठाते रहे हैं और आज भी वो बहुत सक्त लफजों में उठाने जा रहे हैं इस बात को और से समझें इन्शालला वो भारत को उनका दुनिया को भी मकरू चेहरा दोबारा दिखाएंगे इन्शालला कश्मीर बनेंगा पाकिस्तान तो फिर और मेरी वीडियो लंबी ना हो जाए तो और अब को मैं इन्फरमेशन बता दूँ कि अभी जो मकरून यानि वो बेगार ही मीडिया से बात करते हुए का था कि मैं मुसल्मान को कोई टोचर करने वाली बात ऐसी नहीं की न करा रहा था मैं तो मुझे कल ही पता चला कि जैसे ही मैं ने बात की तो मुझे पता चला कि कोछ लोग हैं जिन के लिए ये बहुत ही तकलीफ दे बाते हैं तो ऐसा दोस्तो बियान जब आया तो आब समझे तुर्किय और पाकिस्तान ने जिस तर्हा बियान दिये इम्रान खान और तैब उरतगान ने बियान दिये और दूसरे मुमालक में जिस तरह यह किये गए यानि धर ने दिये गए ये उसी का है जो बैकार्ड फरांस की की गई ये उसी की बदावलत ये फरांस के अकल ठीका ने आगी उसके सदर की तो दोस्तों अभी उसने एक अखबार में भी एक आया हुआ था चापा हुआ था पूरी लेस्ट उन्होंने पूरी तश्दीक से बता था नादरीन अखबार में एक चापा गया था कि मैकरून ने कहा कि मुझे लगता है यह आप इस बात को सुनें कि उन्होंने कहा यह मुझे लगता है कि कुछ तबके के लिए यह बात जो मैंने की यह तकलीफ दे थी यह नहीं उन्होंने अपनी हार तस्लीम कर लिए दोस्तो यह कल का बेयान है कल का मैं जिस वक्त यह वीडू बना रहा हूँ यह कल का बेयान है दोस्तो अभी यह उनके अकल ठीकाने लगी जब पूरे पाकिस्तान तरकी या मुस्लिम उमा ने इनकी जो भी ऐशियाज की बेकाट की तो इनके अकल ठीकाने अगया